कुछ देर पहले पापा, मेरे लिए एक कुट्टा ला दो कुट्टा क्यों? मुझे कुट्टा पालने का मन कर रहा है ऐसा कुट्टा लाना, जिसके चुडेल जैसे दाथ हो जब हमारे घर में कोई आएगा, फिर वा ऐसा करेगा पापा, मेरे लिए भी कुट्टा लेके आना, मेरा कुट्टा एसा करेगा मेरा कुट्टा एसा करेगा म्याउँ, म्याउँ, म्याउँ करेगा, म्याउँ, मेरा कुट्टा तो एसा करेगा मेरा कुट्टा ऐसा करेगा मेरे दादा जी आए हैं मेरे दादा जी आए हैне है क्या मेरे दादा जी आए है 네 दो ठब्ड मारूंगा एक बैठ जा दा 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 फिसके पीता जी ये एसा ही है ये तो कहता हूं है तो बुट्धह ओगया ये मत समझ लाuro hindo तू मेरा बेटा तेरे थपण मारूंगा उसे चुप कहता है वो मेरा पोता मैं तुझे कहता हूँ चुप उसे चुप कहता है अरे पिताजी गुस्सा मत करो सास फूल रही है बुड़ापा है लुड़क जाओगे चुप कर पापा को पहली बार किसी ने डाटा बहुत मज़ा आया पिताजी को जाने दे फिर बताता हूँ तुझे क्या बताएगा क्या बताएगा मेरे पोते को धमकी देता है आज के बाद मैं यहीं रहूँगा जा नहीं जाता नहीं जाता, क्या करेगा, क्या करेगा, नहीं जाता, घर पहुचा नहीं हूँ, बाप को भगानी की हो रही है, इसी दिन के लिए पाल पोस्के बढ़ा किया तुझे, बता, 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 पिता जी, मेरा मतलब ये नहीं था, दादा जी से कितना डरते हैं पापा, दादा कि बापा, मैं तो आपको क्या समझती थी, और आप क्या निकले? अरे चुप! लेकिन अब तो पापा बड़े हो गए हैं, अब तो नहीं मारोगे, क्यों नहीं मारूंगा? अगर कुछ गलत काम किया अभी भी मारूंगा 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 तेरे लिए बड़ा होगा मेरा तो बेटा है बेटा दादाजी एक बार पापा को मार कर दिखाओ आप बचपन में पापा को कैसे मारते थे मैं भी देखना चाहता हूँ एक बार बस, एक बार दादेजी, प्लीज, प्लीज दादेजी हाँ हाँ, मार कर दिखाता हूँ एच चलोट, इधर आ, इधर आ, मेरे सामने आ अब पिताजी, मैंने कहा इधर आ, इधर आ ये लो, आ गया, पापा डर गए अरे, चुप हो जा, चुप, तू चुप नीचे जुक, ये लो दादाजी, एक बार और मार कर दिखाओ, बहुत मज़ा आ रहा है हाँ हाँ, और मार देता हूँ बिट्टो, तू चुप हो जा, तू चुप हो जा चल नीचे जुक ये लो पिता जी करो बेच जती दादा जी जब पापा मुझे मारते हैं तो मुझे जमीन में लिटा देते हैं इतना मारते हैं ऐसे आप भी पापा को मार दोगे मार कर दिखाओ हाँ हाँ अभी लिटाता हूँ अरे बिट्टु चुभोजा अपने बाप को मार खिलाएगा शर्म नहीं आती दादा जी को आपको मारने में शर्म नहीं आ रही है तो मुझे मार खिलाने में शर्म क्यों आएगी मुझे तो मजा आ रहा है जब ये छोटा था मैं इसको बैठे बैठे एक थपड में लिटा देता था लेकिन अब बुड़ा हो गया हूँ अब खड़ा होकर थपड मारना पड़ेगा तभी लेटेगा ये पापा पापा अरे पिताजी ये बिट्टु की बातों में कहां आ गए मैं बाल बच्चे वाला सयाना आदमी मुझे थपड पर थपड मारे जा रहे हो मेरी भी कोई इजचत है इस घर में चुपो जा बिट्टु जो कहेगा वो कर दोगे क्या मेरा पोता जो कहेगा मैं वो करूंगा मेरे पोते को भी पता चलना चाहिए उसका दादा कितना खतरनाक है अच्छा बिट्टु कहेगा दिवार में सर पटक दो पटक दोगे पटक दोगे मैं पटक के दिखाता हूँ रुक अरे अरे पिताजी ऐसा मत करो अरे चुप हो जा अरे अरे पिताजी पिताजी दादाजी आपको क्या हो गया चुप सब तेरी वजह से हुआ मैं मरने वाला हूँ दादाजी मैं आपको कुछ होने नहीं दूँगा मैं कुछ नहीं होने दूँगा आपको नहीं पोते मेरा अंतिम समय आ गया है वैसे भी मैं बुढ़ा हो गया हूँ अब जिंदा रहकर क्या करूँगा लेकिन मैं अगले जनम में इस घर में हाथी बनकर आउँगा हाथी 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 दादा जी दादा जी मेरे दादा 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 पित्तू मत रो मुझे भी रोना आ रहा है दादा जी अगला जनम में हमारे घर में हाथी बन कर आएंगे हाथी हाथी बन कर आएंगे मेरा सासूर जी पिता जी हाथी बन कर आभी गए बन कर दे बन है a बादा जी हाथी मेरे वार जादा जी हाथी